हेलो एवरीवन, आज हम लोग एक एक्सपेरिमेंट करने वाले हैं और बहुत ही सिंपल और इजी है ये एक्सपेरिमेंट। इसके लिए हमें दो बॉटल्स चाहिए थी कांच की, ठीक है। तो उसमें पहले मैंने cold water डाला जिसको मैंने फ्रिज में रखा था, और दूसरी जो बॉटल है उसमें मैंने जो नॉर्मल हमारा टैप वाटर होता है, नलके का पानी, उसको डाला, ठीक है। और जैसा आप देख पा रहे हो ये दोनों जो कांच की जो शीशी है, बॉटल है, उनको मैंने बाहर रखा है, ठीक है। और जो सनलाइट है वो उसके ऊपर पड़ रही है, जो टेम्परेचर है वो धीरे धीरे बढ़ता रहेगा। हम लोग चेक क्या करने वाले हैं कि किस पानी का या किस बॉटल का जो टेम्परेचर है वो इंक्रीज़ होगा और कौन सा पानी जल्दी गर्म होगा, ठीक है। ओके, तो एक तरफ है हमारे पास cold water, दूसरी तरफ है नॉर्मल वाटर। तो जैसा आपको खुद ही पता लग रहा है कि जो cold water है उसको थोड़ा ज़्यादा समय लगने वाला है एज़ कंपेयर टू हमारा जो नॉर्मल वाटर है। ओके, क्योंकि जो cold water है, cold water को पहले जो उसका टेम्परेचर है, ठीक है, उसको पहले जो नॉर्मल टेम्परेचर है वहाँ तक आने में भी उसको टाइम लगेगा, और जितना टाइम उसको नॉर्मल आने में लगेगा उतने में जो हमारा दूसरी बॉटल है, जो नॉर्मल पानी वाली बॉटल है, ठीक है, उसका टेम्परेचर तो इंक्रीज़ हो जाएगा। ओके, तो वही हम लोग यहाँ पे चेक करने वाले हैं कि कितना टाइम लगेगा और क्या ये एक्सपेरिमेंट अच्छे से हो पाएगा, क्या जो हम सोच रहे हैं वैसा ही होगा, ठीक है। तो इसको हम बारी बारी से चेक करते रहेंगे कि कितनी देर के बाद इसमें कुछ चेंज आ रहा है इसके टेम्परेचर में या नहीं आ रहा है। ओके, हम लोग कुछ भी नहीं कर रहे हैं, सिर्फ सनलाइट से जो रेडिएशन आ रही है, जो ऊर्जा आ रही है, एनर्जी आ रही है, जो हीट एनर्जी आ रही है, वहीं से जो ये कांच की बॉटल है वो गर्म होगी और टेम्परेचर में चेंज आएगा, ठीक है। ओके, तो आराम से इसको देखते रहो। अब देखो मैंने उंगली डाल के इसको चेक किया, देखा मैंने कि इसमें कोई चेंज आया कि नहीं आया। तो स्टार्टिंग में तो नहीं आएगा चेंज एकदम से इतना, तो मैंने इसको फिर से छोड़ दिया ऐसे ही। आपको देखने में ये बोरिंग लग सकता है बट ये बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग चीज़ है, इसमें बहुत कुछ सीखने को मिलता है। आराम से इसको देखते रहो आप, इसमें मुझे ज़्यादा बोलने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप सिर्फ आराम से देखते रहो, आपको खुद ही पता लग जाएगा। जब फाइनल रिजल्ट आएगा वो मैं आपको बता दूंगा, ठीक है।
तो पहला जो ऑब्जर्वेशन मैंने किया वो पाँच मिनट के बाद किया और इसको देखा कि इसके टेम्परेचर में कुछ फ़र्क आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो वहाँ पे कोई चेंज नहीं आ रहा है टेम्परेचर में, ठीक है। तो हमने इसको फिर से छोड़ दिया और कुछ समय के लिए, ओके।
अब हमने फिर से 10 मिनट के बाद इसको फिर से चेक किया, ठीक है, कि दोनों बॉटल्स में कुछ चेंज आ रहा है पानी में या नहीं आ रहा है। तो जो नॉर्मल वाटर था वो थोड़ा-थोड़ा गर्म होना स्टार्ट हो गया है, उसके टेम्परेचर में थोड़ा फ़र्क आ रहा है। और जो cold water है उसका जो टेम्परेचर वो थोड़ा सा नॉर्मल हो रहा है अभी, एकदम से चेंज नहीं होगा जैसा आपको बताया था, क्योंकि ठंडा पानी है। तो ठंडे पानी को पहले नॉर्मल पानी में आने के लिए या नॉर्मल टेम्परेचर में आने के लिए थोड़ा टाइम तो लगेगा ही। तीसरी बार मैंने फिर चेक किया 15 मिनट के बाद, ठीक है। तो 15 मिनट के बाद हमारे पास जो नॉर्मल वाटर था वो और ज़्यादा थोड़ा गर्म हो गया, बट जो हमारा cold water था वो थोड़ा सा उसमें टेम्परेचर में फ़र्क आया, स्लाइटली, एकदम से नहीं आएगा ज़्यादा, बट आ गया उसमें, ठीक है। अब वो जो नॉर्मल वाटर था उसकी तरह बिहेव करना स्टार्ट उसने कर दिया है, ओके। तो उसको टच करने से ऐसा फील हुआ कि वो भी अब नॉर्मल वाटर बन चुका है।
थोड़ी देर के बाद मैंने जो उसका आउटर सरफेस था, जो कांच का बाहरी हिस्सा था हमारा बॉटल का, उसको टच करके देखा कि वो भी गर्म हो रहा है कि नहीं हो रहा है। तो वहाँ पे वो थोड़ा थोड़ा हल्का हल्का गर्म हो रहा है, ठीक है। क्योंकि सनलाइट इतनी ज़्यादा तेज़ भी नहीं थी, क्योंकि आज थोड़े बादल भी थे, तो उसकी वजह से शायद एकदम से इतना टेम्परेचर हाई नहीं हो रहा है। तो 35 मिनट के बाद मैंने फाइनल जो उसको चेक किया, फिर मैंने देखा कि जो नॉर्मल पानी था हमारा वो तो ठीक है, वो गर्म हो गया, बट जो cold water था उसको ज़्यादा समय लगा नॉर्मल बनने में। तो फाइनल रिजल्ट यही आया कि जो cold water है उसको ज़्यादा समय लगेगा सनलाइट के अंडर नॉर्मल टेम्परेचर गेन करने में एज़ कंपेयर टू हमारा जो नॉर्मल पानी है, ठीक है। तो अगर आपको ये वाला एक्सपेरिमेंट थोड़ा अच्छा लगा या यूज़फुल लगा तो वीडियो को पूरा देखना, चैनल को सब्सक्राइब प्लीज़ कर देना, वीडियो को लाइक और शेयर करना, ठीक है। तो आज के वीडियो में हम लोग इतना ही करेंगे।